हर हर महादेव दोस्तो स्वागत आपका हिमान चलकिन खोप सुराथ हसीन वादियु में और स्वागत आपका महादेव के इस पवित्र नगरी में दोस्तो मैं हूँ नीरेज और स्वागत आपका हाथ के और मेरे यूटूब चैनल में दोस्तों, आज मैंने एक नही आतर की सुरुआत कर दी है कर दोस्तों, आज मैंने एक नही आतर की सुरुआत कर दी है कर दोस्तों, आज मैंने एक नही आतर की सुरुआत कर दी है स्री कृष्ण का वो मंदिर जो पर पांडव ने बनाया था और वो मंदिर जो दुन्या की सबसे उचाई परिस्तित है आप देखें बहुत ही खूब सुरत हिमानचल की यह कि नौर घाटियेगा गाउं यूला गाउं और यहां से यह रास्ता जा रहा है यहां से बारा किलोमेटर उपर है झाल तर तक करूब से बारा की मत जाव आज़ाखेंगा जाओें बहुत है झाल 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 यहाँ पर भी आपको कोई नज़र नहीं आएगा क्योंकि हावी फिलाल मैं ही यहाँ पर हूँ अकेले और अकेले जो यात्रा करने का आनन्द है वो अलग है, सात्म अलग है सबका अपना-पना झाल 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 राम जी ने उताल लिया, उसके बाद कृष्ण भगवान ने उताल लिया, तो भगवान विष्णु कहें, कृष्ण भगवान कहें, या राम कहें, सब एक हैं, तो भगवान विष्णु को पीला कलर परसन है, तो ये देखिए, ये पूरी जो झाल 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 प्रयाद जो बन्याद करना नचल से लिएाद बन्याद करना तो रिए तक स्वेशे लिए्टों से लिए लिए गज़ है कि अज़ कि अज़ बन्याद कि अज़ है दोस्तों लगबग आचनो किलोमेटर आगे मैं आ चुका हूँ युला कांडा जो कृष्ण का अगवान कृष्ण का दुनिया की सबसे मुचाई वाला मंदिर है वहां पर यह आप देख सकते हो यह जंगल यहां पर खतम हुआ जैसी जंगल खतम हुआ वैसे ही यहां पर एक अ मेरे पीछे आप देख सकते हो यह पूरा भुग्याल वाला एरिया है अभी यहां से आगे 3-4 किलोमेटर और जाना है उस मंदिर पर उस तालाब पर कुंड पर जे हो है भगवान स्री किष्ण का सबसे पवित्र सबसे पुराना और सबसे उचाई वाला मंदिर है